हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप 2020 वाला नेट या जेआरएफ एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट पेपर के अलावा सेकंड पेपर सोशोलॉजी के लिए आपको यहाँ पर काफ़ी मदद मिलेगी। इसके अलावा अगर आप सेट पीजीटी या फिर हायर एजुकेशन से जुड़ा हुआ कोई और भी एग्ज़ाम देने वाले हैं सोशोलॉजी से तो उसके लिए भी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस एंड हम बात करें वीडियोस की तो इन सभी से जुड़े हुए वीडियोस आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएँगे। सभी का अलग अलग फोल्डर बना हुआ है, आपको किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं होगी। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं, ये न्यूज़ में है स्वामित्व योजना। इसके बारे में हम लोगों ने थोड़ा पहले भी इससे पहले वाली एक वीडियो आई थी उसमें भी जाना था, तो इसके बारे में थोड़ा और अच्छे से देख लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। केंद्रीय पंचायती राज मंत्री ने 27 अप्रैल 2020 को नई दिल्ली में भारत सरकार के पंचायती राज मंत्रालय की एक नई पहल स्वामित्व योजना के बारे में दिशा निर्देश जारी किया है। यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात क्या हो गई कि भारत सरकार का जो पंचायती राज मंत्रालय है उसने स्वामित्व योजना के बारे में दिशा निर्देश जारी किए हैं। ठीक है, अब स्वामित्व जो ये योजना है इसके बारे में फैक्ट्स देख लेते हैं। इस योजना को वर्तमान में छः राज्यों राज्यों की बात करें तो हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश एवं उत्तराखंड में प्रायोगिक तौर पर लागू किया जा रहा है। इसके तहत नवीनतम सर्वेक्षण विधियों एवं ड्रोन तकनीकी का उपयोग करके ग्रामीण आवास भूमि की मैपिंग भी की जा सकती है। इस वर्ष के दौरान पन, पंजाब एवं राजस्थान में 101 सतत परिचालन संदर्भित स्टेशन स्थापित किए जाएँगे, जो अगले वर्ष गाँवों के आवासीय क्षेत्रों के सर्वेक्षण एवं मानचित्रण के लिए मंच तैयार करेंगे। अब सहयोगी मंत्रालय के बारे में देख लेते हैं, ये क्या है। यह जो योजना है भारत सरकार के पंचायती राज मंत्रालय, राज्य पंचायती राज विभाग, राज्य राजस्व विभाग और भारतीय सर्वेक्षण विभाग के सहयोग से ड्रोन तकनीकी द्वारा नवीनतम सर्वेक्षण विधियों के उपयोग से ग्रामीण क्षेत्रों में रिहायशी ज़मीनों के सीमांकन के लिए समर्पित संपत्ति सत्यापन का समाधान करेगी। ठीक है, क्या करेगी ये जो भारतीय सर्वेक्षण विभाग है इसके सहयोग से और भी जितने विभाग की बात ऊपर की गई है उसमें पंचायती राज मंत्रालय, राज्य पंचायती राज विभाग, राज्य राजस्व विभाग, इनके सहयोग से ड्रोन तकनीकी के द्वारा नवीनतम सर्वेक्षण विधियों के उपयोग से ग्रामीण क्षेत्रों के जो रिहायशी ज़मीनों हैं इनके सीमांकन के लिए संपत्ति सत्यापन का यह समाधान करेगी।
अब इस योजना से जुड़े हुए लाभ के बारे में बात कर ले तो जो ये योजना है वह ग्रामीण क्षेत्रों में योजनाओं के निर्माण एवं राजस्व संग्रह को सुव्यवस्थित करने और संपत्ति के अधिकार पर स्पष्टता सुनिश्चित करने में मदद करेगी। इससे संपत्ति संबंधी विवादों को हल करने में भी मदद मिलेगी। इसके कार्यक्रम के तहत बनाए गए मानचित्रों से बेहतर गुणवत्ता वाली ग्राम पंचायत विकास योजनाओं के निर्माण में भी मदद मिलेगी। आ, बात करें इस अवसर पर जो पंचायती राज मंत्री हैं उन्होंने ई ग्राम स्वराज के बारे में एक मानक संचालन प्रक्रिया भी जारी की थी, जिसके माध्यम से यह सुनिश्चित किया जा सकेगा कि पंचायतों को दी गई जो धनराशि है उसका दुरुपयोग ना हो और इसके इस्तेमाल में जो है पारदर्शिता लाई जा सके। इस प्रक्रिया से पंचायती राज मंत्रालय के भुगतान portal P R I A soft और सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली पोर्टल को एकीकृत करके एक मजबूत वित्तीय प्रणाली स्थापित करने में मदद मिलेगी, जिसका उद्देश्य विकेंद्रीकृत नियोजन, प्रगति रिपोर्टिंग एवं कार्य आधारित लेखांकन के माध्यम से देश भर में पंचायती राज्य संस्थानों में ई शासन की बेहतर पारदर्शिता एवं मजबूती को सुनिश्चित करना है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.